नमस्कार दोस्तों आपका अपना दोस्त इन्फो टेक में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज हम जानेंगे कि अपने खोए हुए मोबाइल का लोकेशन कैसे पता करेंगे कि वो मोबाइल अभी इस वक्त कहां पर है और कैसे अपने मोबाइल काड सारा डाटा को इरेस कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन में क्लिक करें क्योंकि मैं बहुत सारी वीडियो बनाते रहता हूँ आप लोगों के लिए मेरी हर वीडियो आप तक पहुँच सके सबसे पहले तो चलिए दोस्तों आज का ये नया टॉपिक हम सुरू करते हैं कि अपने खोई हुए मोबाइल का लोकेशन कैसे पता करें और अपने मोबाइल का सारा डाटा जो खो गया है उस मोबाइल का डाटा क कैसे एरेज करेंगे तो सबसे पहले आपको गूगल क्रॉम ओपन करना होगा दोस्तों गूगल क्रॉम ओपन करने के बाद आपको यहां पर तीन बटन जो दिखाई दे रहा है इसमें क्लिक करना होगा और यहां पर रिक्वेश्ट डेक्टॉप साइड में आपको चिक आउ होगा तो मैं इसका description स्वरी आप इसका link आपको description में मैं तो दोस्तों आप जैसे Google account खोलते हैं उसमें आपको सबसे पहले login करना होता है login करने के बाद आप यहाँ पर देख रखते हैं दोस्तों जैसे मैंने पहले से खोल रखाई है Samsung Galaxy J7 Pro last thing just now देखिए दोस्तों यहाँ पर प्ले अभी मोबाइल में 61% बैटरी है प्ले साउंड आप उस मोबाइल को अगर माल लेजे कभी होता क्या है कि हम मोबाइल को अपने पास रख लेते हैं और खोशते रहते हैं घर में इधर उदर रखा जाता है और इधर उदर खोचते हैं कि हमारा मोबाइल का हाल गुम हो गया तो आप ऐसे में उसका साउंड को प्ले कर सकते हैं मोबाइल को लॉक कर सकते हैं और इरेज सारा डाटा आप इसली इरेज कर सकते हैं दोस्तों तो देखिए यहाँ पर जश्ट इसके नीचे मेरा लोकेशन तो कर रहा है तोरपा अब इसको मैं जूम करके देखेंगा देखे दोस्तों तोरपा में कि इस अस्थान पर मेरा मोबाइल है तो आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं अगर आपको इसका देखना है तो आप इसली देख सकते हैं आप इसको देखे दोस्तों इसको ज यह अभी किस जगा मेरा mobile device से यहाँ पर देखे गरिण कलर में शो कर रहा है दूस्तों मेरा डिवाइज अभी मैं इस अस्थान पर हूं यह मेरा mobile का location है दोस्तों तो ऐसा करके आप अपने mobile का location खोई हुआ mobile का location पता कर सकते हैं और अपने मोबाइल को वापस पा सकते हैं दोसकों तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें धन्यवाद दोस्तों